सो ARITHMETIC MEAN जो है ये एक मेजर है सेंट्रल टेंडेंसी का ही, मीडियन और मोड के अलावा। ARITHMETIC MEAN जो होता है वो सिंपली अगर हम कहें तो वो एक तरह की एवरेज है ऑफ गिवन डाटा। जो भी ऑब्जर्वेशंस या डाटा दिए गए हैं उनकी एवरेज निकालना ARITHMETIC MEAN कहलाता है। हालाँकि जो डाटा दिया गया है वो Grouped हो सकता है और ungrouped भी हो सकता है। तो ungrouped डाटा के लिए तो एक कॉमन सा मेथड है जिसमें हम डायरेक्टली एवरेज निकाल लेते हैं, जिसे हम मीन भी कहते हैं, एवरेज मीन। तो डाटा के टाइप के अकॉर्डिंग अरिथमेटिक निकालने, मीन निकालने के अलग-अलग तरीके हो सकते हैं। सबसे पहले बात करते हैं ungrouped डाटा की, जिसमें कोई टेबल या कोई ग्रुपिंग नहीं की गई है। डाटा जो अवेलेबल है हमारे पास वो इंडिविजुअल है, ठीक है, यानी जो ऑब्जर्वेशंस हैं, जो रिकॉर्ड हमें मैच करना है वो इंडिविजुअल ऑब्जर्वेशंस हैं। फॉर एग्जांपल आपसे कहा जाए कि रोल नंबर 1 के इतने नंबर आए, रोल नंबर 2 के जो है मार्क्स इतने आए किसी स्पेसिफिक सब्जेक्ट में, तो वो इंडिविजुअल का डाटा है, रोल नंबर 2 के इतने, 3 के इतने, ठीक है। अगर ग्रुपिंग करी जाती है तो ग्रुपिंग में क्या होता है, एक रेंज दे दी जाती है कि भाई 30 नंबर आए 15 बच्चों के, ठीक है, या 40 नंबर आए 20 बच्चों के, तो वहाँ इंडिविजुअल को नहीं बताया गया कि किन 15 के 30 आए, वहाँ पर ग्रुपिंग कर दी गई थी। तो उनका ARITHMETIC MEAN निकालने का तरीका अलग है और ungrouped डाटा का जो मीन निकालने का तरीका है वो अलग है। तो सबसे सिंपलेस्ट मेथड जो हम यूज करते आए हैं एवरेज निकालने के लिए कि मान लो आपको डाटा दिया गया इंडिविजुअल 3, 6 और 9 कि इनका ARITHMETIC MEAN निकालिए, यानी इनकी एवरेज निकालिए। तो हम क्या करते हैं, 3 प्लस 6 प्लस 9 करके टोटल नंबर ऑफ क्वांटिटीज, यहाँ पर 3 है टोटल, तो 3 से डिवाइड कर देते हैं। तो ये इंडिविजुअल ऑब्जर्वेशन है। इस तरह से मीन निकालना हमारा कहलाता है ungrouped डाटा का मीन निकालना। तो इसके लिए फॉर्मूला क्या होता है कि जितने भी डाटा दिए गए हैं, एक्स वन जैसे 3 हमारा एक्स वन है, 6 हमारे लिए एक्स टू है, एक्स थ्री हमारे लिए 9 है, तो इससे ज्यादा भी लॉन्ग सीरीज हो सकती है x four and so on up to x N. चाहे कितने भी नंबर दिए गए हो, कितने भी इंडिविजुअल डाटा दिए गए हो, वो सब हमारे लिए वेरिएबल है। X is equal to variable. Variable इसलिए क्योंकि वो चेंज हो रहा है, और मीन निकालने के लिए उसे डिवाइड करना पड़ता है नंबर ऑफ डाटा अवेलेबल या नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशंस। तो यहाँ देखिए X I, X two, X three, वो हो गया 369 और number of data is equal to 3। तो हमने सम अप किया इनको, इस तरह सम अप लिखेंगे भाई, नॉट कॉमा। वो मैंने बताया था कि वेरिएबल अवेलेबल कितने हैं। मीन को डेनोट किया जाता है एक्स बार से, ये है मीन। तो एक्स बार क्या हो जाएगा, जितने भी डाटा अवेलेबल है उन सबको सम अप कर दो, X one, X two, X three, कोई भी सीरीज अवेलेबल रहे, और जितने नंबर ऑफ डाटा है उससे उसको डिवाइड कर दिया जाए, तो इसे हम कहते हैं ungrouped डाटा का ARITHMETIC MEAN। अगर इसका फॉर्मूला फॉर्मुलेट करें तो फॉर्मुलेशन करने के लिए अब हम अलग से तो नहीं लिख सकते ना X one, X two, X three, X four, तो हम लिखेंगे summation समेशन का मतलब total sum I is equal to one से लेकर शुरुआत वन है टू एन पहली, दूसरी, तीसरी, वन से लेकर एन तक जितनी भी क्वांटिटी होंगी उनके लिए इस तरह से सिंबल लगाया जाएगा। और एक्स आई आई का मतलब जितनी भी क्वांटिटी है उन सब का सम, जैसे थ्री थी, थ्री सिक्स नाइन, तो इन सब का सम कर लेंगे हम, वो समेशन एफ आई आएगा, एक्स आई आएगा। तो समेशन एक्स आई यहाँ पर क्या है, three plus six plus nine total eighteen. Summation X I की वैल्यू एटीन है, तो पूरे को फॉर्मूले में जो पुट करेंगे तो इस तरह से लिखा जाता है डिवाइडेड बाई एन। यहाँ किसी चीज का समेशन करने की जरूरत नहीं है, हम देख लेंगे कितनी क्वांटिटी अवेलेबल है, वो आता है ARITHMETIC MEAN। तो बहुत कॉमन है ये, एक एग्जांपल से हम इसको समझते हैं। मोस्ट कॉमन है जो एवरीडे लाइफ में हम यूज भी करते हैं। मान लीजिए एक क्लास है जिसमें रोल नंबर है पाँच तक, वन टू थ्री फोर और फाइव रोल नंबर। पाँच ही डाटा लेते हैं, ज्यादा लंबा एग्जाम्पल हम नहीं लेंगे क्योंकि बहुत कॉमन है ये। और मार्क्स हम बात करते हैं, रोल नंबर वन के सपोज मार्क्स आए टेन, टू के आते हैं फिफ्टीन, थ्री के भी सपोज फिफ्टीन, फोर के आते हैं टेन आउट ऑफ ट्वेंटी है या वट एवर भी, और फाइव के आते हैं ट्वेंटी। तो अब एक्स जो वेरिएबल्स हैं टेन फिफ्टीन फिफ्टीन टेन ट्वेंटी, इनका हमें समेशन करना है। एक से लेकर पाँच वालों तक का हमें समेशन करना है, तो ten plus fifteen plus fifteen plus ten plus twenty. तो समेशन एक्स आई की वैल्यू क्या होगी, ten plus fifteen plus fifteen plus ten plus twenty, तो it would be this is thirty forty fifty and seventy, लगभग सत्तर आ गया इसका। तो एक्स बार फॉर्मूला है, समेशन एक्स आई की वैल्यू है सेवेंटी और number of variables one two three four five, तो जो एवरेज आएगी वो आएगी फोर्टीन, यानी कि जो ARITHMETIC MEAN होगा अनग्रुप डाटा का यहाँ पर वो होगा fourteen. This is a very simple ARITHMETIC MEAN for the ungrouped और the individual data. ARITHMETIC MEAN की बात करते हैं लेकिन Grouped डाटा में। अब डाटा तो दिया गया है वो ग्रुपिंग में दिया गया है, इंडिविजुअल नहीं दिया गया। Grouped डाटा में भी दो सीरीज होती है, एक Discrete सीरीज और एक Continuous सीरीज। देखिए अगर डाटा की ग्रुपिंग हो जाए, वहाँ पर दिया गया था कि रोल नंबर वन के टेन मार्क्स है सपोज, तो इंडिविजुअली पता था कि रोल नंबर वन के मार्क्स कितने हैं। अब एक डाटा दे दिया जाए कि थर्टीन मार्क्स जो आए, थर्टी मार्क्स not thirteen, वो लगभग पंद्रह स्टूडेंट्स के आए, तो सभी पंद्रह स्टूडेंट्स के थर्टी मार्क्स है, इसलिए इंडिविजुअली हमें नहीं कह सकते कि कितने स्टूडेंट्स के कितने मार्क्स थे उसमें स्पेसिफिकली। तो जब Grouped डाटा होता है कि तीस नंबर आए पंद्रह स्टूडेंट्स के, चालीस नंबर आए सोलह स्टूडेंट्स के, या फिफ्टी मार्क्स आए लगभग मान लीजिए अठारह स्टूडेंट्स के, तो इस तरह का डाटा तो दिया जाता है वो Grouped डाटा होता है। Grouped डाटा में भी एक Continuous सीरीज होती है और एक कहलाती है Discrete सीरीज। तो Discrete स्टेज में जो है इंटरवल नहीं होता।
वहाँ पर दिया ही गया है कि थर्टी मार्क्स, ठीक है, it's specifically thirty marks दस स्टूडेंट क्या है या पंद्रह स्टूडेंट क्या है, तो इसमें कोई इंटरवल नहीं दिया गया है, ठीक है। जबकि अगर इंटरवल दे दिया जाए, यानी एक रेंज दे दी जाए, तो ऐसी सीरीज Continuous सीरीज कहलाती है। फॉर एग्जाम्पल ये कह दिया जाए कि भाई जो है ना दस से लेकर बीस नंबर के बीच में तीन स्टूडेंट हैं, या बीस से लेकर तीस नंबर के बीच में दस स्टूडेंट्स आ गए। कट ऑफ जैसे प्रिडिक्ट की जाती है कि भाई नब्बे से ऊपर, मान लीजिए हंड्रेड का एग्जाम था कि हमें दस ही शीट है हमारे पास, तो नब्बे से ऊपर मान लीजिए दस स्टूडेंट है, तो वही कट ऑफ लाई हो गई। तो अगर Grouped डाटा में भी कोई इंटरवल नहीं है कि थर्टी मार्क्स स्पेसिफिकली पंद्रह स्टूडेंट्स के हैं, तो यहाँ नंबर में देखो कोई इंटरवल नहीं है, लेकिन अगर ये कह दिया जाए कि बीस से तीस नंबर के बीच में पंद्रह स्टूडेंट हैं, तो Grouped डाटा में ये Continuous सीरीज कहलाती है और एक कहलाती है Discrete सीरीज। तो दोनों का ARITHMETIC MEAN निकालने का जो तरीका है वो अलग-अलग होगा। सबसे पहले हम Grouped डाटा में Discrete सीरीज की बात करते हैं। ARITHMETIC MEAN in the Grouped data, और वो भी Discrete सीरीज जिसमें कोई इंटरवल नहीं है। Discrete सीरीज में डाटा जो है वो हमें दिया तो हुआ है किसमें, ग्रुपिंग में, लेकिन उसमें कोई इंटरवल नहीं है। तो उसमें देखिए हम क्या करेंगे, जो वेरिएबल होंगे वो इसी तरह से होंगे, X one, X two, X three, X four and so on, X N, ठीक है। यहाँ पर वेरिएबल वो है जिसको हमें ये देखना है कि कितने, कितने स्टूडेंट्स का वो है या कितने डाटा के लिए वो अवेलेबल है। फॉर एग्जाम्पल मार्क्स का मैं एग्जाम्पल लेता हूं, ये मार्क्स है, ठीक है, और नंबर ऑफ स्टूडेंट्स, कितने स्टूडेंट्स के वो हैं, वो उनकी फ्रीक्वेंसी है, रिपीटिशन होना। भाई एक्स वन मान लीजिए थर्टी मार्क्स है, थर्टी मार्क्स कितने स्टूडेंट्स के हैं, सपोज पंद्रह स्टूडेंट्स के हैं, तो ये उसकी फ्रीक्वेंसी हो गई। फोर्टी मार्क्स सपोज टेन स्टूडेंट्स के हैं, तो वो उसकी फ्रीक्वेंसी हो गई जिसे हम एफ से डोनेट करेंगे, F one, F two, F three. X one की फ्रीक्वेंसी एफ वन है, एक्स टू मार्क्स की फ्रीक्वेंसी एफ टू है एंड सो ऑन। तो जितने भी नंबर ऑफ वेरिएबल रहेंगे उतनी ही उनकी फ्रीक्वेंसी रहेगी, ठीक है। इस केस में कैसे ARITHMETIC MEAN कैलकुलेट करा जाएगा, तो यहाँ हम एक्स बार, एक्स बार का मतलब ARITHMETIC MEAN, सिमिलरली वही चीज कि summation F I X I, वहाँ पर हम समेशन केवल एक्स आई का ले रहे थे कि हमें टोटल वेरिएबल्स को ही काउंट कर देना था, X one plus X two plus X three and so on. लेकिन यहाँ हमें क्या करना है, हमें समेशन भी करना है और एफ आई और एक्स आई का करना है। मानो दो ही डाटा होते हैं कि तीस नंबर है दस बच्चों के और चालीस नंबर है बीस बच्चों के, तो पहले हमें इन्हें मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, ये एफ आई है, ये एफ है और ये एक्स है, तो similarly X one, F one, X two, F two, तो इन्हें मल्टीप्लाई करेंगे थर्टी इंटू टेन, फिर इन्हें जोड़ेंगे हम, ठीक है, forty into twenty and so on, जितने भी वेरिएबल होंगे, अभी एग्जांपल से हम समझेंगे। तो यहाँ फॉर्मूला जो बनता है वो होता है इनको मल्टीप्लाई करके एफ आई एक्स आई और I is equal to one से लेकर एन जितने भी अवेलेबल होंगे, divided by summation of the frequencies.
इस फॉर्मूला को मैं अभी लिखे रखता हूँ ताकि आप एग्जांपल से इसको समझे। तो ये एक फॉर्मूला है F I X I summation divided by the summation F I. एक एग्जांपल लेते हैं, फिर बहुत अच्छे से आप इसको समझ पाएँगे क्योंकि एक्स केवल एक वेरिएबल है। मैं एक डाटा लिख रहा हूँ, उसका हम ARITHMETIC MEAN कैलकुलेट करेंगे। एक तरफ हम दिखा रहे हैं मार्क्स और दूसरी तरफ हम दिखाएँगे नंबर ऑफ स्टूडेंट्स, कितने स्टूडेंट्स के कितने मार्क्स। फॉर एग्जाम्पल 30 मार्क्स हैं, ठीक है, 40 मार्क्स हैं, किसी के 50 मार्क्स हैं और किसी के 60। 30 मार्क्स वाले स्टूडेंट है लगभग 15, 40 वाले हैं लगभग 20, 50 वाले हैं लगभग 10 और 60 वाले हैं 15। तो मार्क्स हमारे लिए क्वांटिटी है एक्स और नंबर ऑफ स्टूडेंट्स हमारे लिए क्वांटिटी है एफ, ठीक है, फ्रीक्वेंसी कितनी आ रही है। अब हमें फाइंड आउट करना होता है एफ आई एक्स आई, तो हम जनरली कहेंगे एफ एक्स, क्योंकि आई का स्टैंडर्ड मतलब है जितनी भी क्वांटिटी है। एक्चुअली यहाँ आई इक्वल टू 4 है वैसे तो, 1 2 3 4, चार क्वांटिटीज के लिए चार ही इनकी फ्रीक्वेंसी दी गई है। तो चलो एफ एक्स कैलकुलेट करते हैं, फ्रीक्वेंसी इनटू में मार्क्स। केवल मार्क्स का तो एक जनरल एग्जांपल है, जो भी डाटा जिस तरह से दिया हो Grouped डाटा। ये ऐसे भी हो सकता था कि भाई कुछ और चीज हम ले लेते हैं कि 5 चपाती खाने वाले घर में 2 मेंबर हैं, ठीक है, 4 चपाती खाने वाले एक ही मेंबर हैं, 3 चपाती खाने वाले 5 मेंबर हैं, 2 चपाती खाने वाले भी 5 मेंबर है और 1 चपाती खाने वाला एक ही मेंबर है। तो घर में टोटल मेंबर कितने हुए, 3, 8, 13, 14 मेंबर्स का ये एक चार्ट दे दिया गया। तो एक जनरल एग्जांपल है जो हम क्लासरूम से ही लेते हैं मार्क्स का एग्जांपल, अदरवाइज कोई भी ग्रुपिंग डाटा पे को दी जा सकता है, वो भी Discrete सीरीज में। तो एफ एक्स कैलकुलेट करते हैं, चलिए ठीक है। तो एफ एक्स क्या हो जाएगा, ऑफकोर्स आप भी कैलकुलेट कर पाएँगे, 15 इंटू 3 450, ठीक है, 14 इंटू 20 800, 15 इंटू 10 500 और 15 इंटू 6 900। अब हम देखते हैं summation F I X I या समेशन एफ एक्स। तो टोटल कैलकुलेट कीजिए इन सबका, 450 प्लस 800 प्लस 500 प्लस 900, तो 8 और 5 13, 13 और 9 22 और 26 2650। ओके, आप भी कैलकुलेट कर सकते हैं साथ साथ। समेशन एफ हम देखेंगे फ्रीक्वेंसीज का टोटल कितना है, ये एफ है समेशन एफ 15 प्लस 20 प्लस 10 प्लस 15, तो 30 और 30 60। अब अपने फॉर्मूला में पुट कर लो, एक्स बार क्या रहेगा, summation F I X I कितना आया 2650 और समेशन एफ आई कितना आया फ्रीक्वेंसीज का टोटल 60। तो इसको ये एग्जैक्टली नहीं आएगा, कुछ पॉइंट्स में आएगा जब आप डिवाइड करेंगे तो 6 4 24 और फिर से फोर पॉइंट समथिंग, ठीक है, तो 44 पॉइंट समथिंग ये आएगा, ये वैल्यू हो जाएगी ARITHMETIC MEAN for the grouped data and the Discrete series. तो यहाँ हमें दो चीजें तो दी ही होंगी, हमें केवल एफ एक्स कैलकुलेट करना है डाटा के अकॉर्डिंग, गिवन डाटा यहाँ पर दिया ही गया था, जो एफ एक्स आ जाएगा उसका समेशन करना है, एफ आई एक्स आई कितने भी टर्म्स तक चाहे, और आगे भी हो सकता था कि 70 नंबर इतने बच्चों के होते हैं, वो सब समअप कीजिए, फॉर फ्रीक्वेंसीज को समअप कीजिए और उनको डिवाइड कर दीजिए। This is ARITHMETIC MEAN for the grouped data in the Discrete series. चलिए बात करते हैं Continuous सीरीज की, जहाँ इंटरवल होते हैं या एक रेंज होती है, वहाँ पर भी ऑलमोस्ट सेम फॉर्मूला रहेगा, लेकिन वहाँ में एक चीज और कैलकुलेट करनी पड़ती है, वो होती है मिड वैल्यू। ठीक है, तो डिस्ट्रीब्यूशन वैसा ही रहेगा कि एक्स वन है, एक्स टू है, एक्स थ्री है, कोई एक पर्टिकुलर डाटा दिया रहेगा, उसकी फ्रीक्वेंसी भी हमें दी हुई होती है। ठीक है, अब फ्रीक्वेंसी जो होती है वो रेंज में होती है एक्चुअली में, कि भाई सॉरी जो वैल्यूज होते हैं वो, अ, जो एक्स होते हैं वैल्यूज, ये इंटरवल में होते हैं, ना कि frequency. Let me correct myself. जो फ्रीक्वेंसीज होती है वो स्पेसिफिकली दी गई होती हैं, जिन्हें हम F one, F two, F three कह सकते हैं, एफ फोर एंड सो ऑन। तो क्योंकि एक्स वैल्यू जो है वो इंटरवल में है, तो अब हम मल्टीप्लाई किससे करें भाई? मानो मैंने कह दिया कि 10 नंबर आए थे 15 स्टूडेंट्स के, तो फ्रीक्वेंसी तो स्पेसिफिक है कि 10 नंबर 15 स्टूडेंट के थे, लेकिन एक्स वेरिएबल स्पेसिफिक नहीं है। एक्स वेरिएबल अब क्या है कि 10 से लेकर 20 नंबर के बीच में 15 स्टूडेंट है। अब हमें चैलेंज क्या हो गया, देखो चैलेंज क्या हुआ कि अगर एक्स सिंपल होता, 10 होता और फ्रीक्वेंसी 15 होती, तो हम डायरेक्ट मल्टीप्लाई करते और हम एफ एक्स निकालते। एफ एक्स हमारा निकलता 150, बट यहाँ एक्स इंटरवल या रेंज में दिया गया तो हम 10 से मल्टीप्लाई करें या 20 से मल्टीप्लाई करें, ये एक चैलेंज है इंटरवल में। तो इंटरवल के चैलेंज को दूर करने के लिए हम एक्स वेरिएबल की बजाय क्यों ना एक मिड वैल्यू निकाल लें, जिसे हम एम से डिनोट करें और फिर उसको मल्टीप्लाई कर दें, यानी हम बजाय एफ एक्स के एफ एम निकालें और समेशन ऑफ एफ एक्स की बजाय समेशन ऑफ एफ एम करें, और फिर फॉर्मूला को सेम वही रखें कि summation F divided by summation F. तो इस चीज को ही हम समझते हैं जो मैंने अभी आपको बताई कि नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशंस या जो वेरिएबल्स हैं उनको डायरेक्ट मल्टीप्लाई ना करके उनकी मिड वैल्यू, क्योंकि वो रेंज में है, उनको हम मल्टीप्लाई करें। तो यहाँ देखिए ARITHMETIC MEAN कैसे निकलेगा, फिर हम एग्जांपल से समझेंगे। तो ARITHMETIC MEAN का same formula X bar summation F I, वहाँ पर एक्स आई होता था तो I equal to one to N, यहाँ क्योंकि एक्स आई डायरेक्ट नहीं है तो हमें मिड वैल्यू लेनी पड़ती है, तो हम लिख देते हैं M I, M is equal to mid value of that range of X range. उसके बाद समेशन ऑफ एफ, तो बिल्कुल सेम फॉर्मूला है, चेंज क्या आ गया, एक्स की जगह पर एम आ गया। अब हम ऑब्जर्वेशंस देखते हैं कि एग्जांपल से, फिर हम अच्छे से रिलेट कर पाएँगे। एक क्लास इंटरवल है 10 टू 20 मार्क्स का, ठीक है, 20 टू 30 कि भाई 20 से 30 नंबर कितने लोगों के हैं, 30 टू 40 40 टू 50 दस से बीस नंबर है लगभग फ्रीक्वेंसी दिखाते हैं अब हम। दस से बीस नंबर के बीच में है तीन लोग, बीस से तीस के बीच में है पाँच लोग, तीस से चालीस के बीच में है टेन स्टूडेंट्स यानी दस लोग, और चालीस से पचास के बीच में पंद्रह लोग। अब हमें फाउंड आउट करना है एफ़ इंटू में एम तो हमारे पास ये है कि एम नहीं है तो चलिए एम हम कैलकुलेट करते हैं मिड वैल्यू Continuous सीरीज़ में हमें मिड वैल्यू कैलकुलेट करनी है। मिड वैल्यू के लिए हमें एवरेज निकालना पड़ेगा टेन और ट्वेंटी का। तो डायरेक्ट यानी सिंपल ARITHMETIC MEAN टेन और ट्वेंटी का thirty by two that is fifteen यहाँ twenty five of course thirty plus twenty divided by two तो ट्वेंटी फाइव हम जानते हैं। Thirty plus forty seventy divided by two thirty five और ninety divided by two forty five तो एम आ गया fifteen twenty five thirty five forty five चलिए एफ़ एम निकालना है तो एफ़ एम पंद्रह गुना में तीन फोर्टी फाइव पच्चीस गुना में पाँच one twenty five thirty five into में टेन थ्री फिफ्टी और फोर्टी फाइव इंटू में फिफ्टीन ये राउंड हो जाएगा four fifty plus two twenty five तो ये लगभग सिक्स सेवेंटी फाइव ये आ गया हमारा एफ़ एम की वैल्यू अब हमें चाहिए समेशन एफ़ एम यानी समेशन एफ़ एम ये तो एक एफ़ एम है, सारों को कलेक्टिवली समअप कर दो। तो summation F M I equal to one two four चार डाटा है ना हमारे पास तो इसको जोड़ लीजिए आप 45 और 125 तो 130 प्लस 40 170 350 प्लस 170 520 और 520 में 675 ऑलमोस्ट 1195 आएगा आई गेस ठीक है तो इसको अब फ्रीक्वेंसीज का समअप कीजिए, अब मिड वैल्यू भूल जाइए। जैसा कि आपने पहले भी करा था फ्रीक्वेंसीज को समअप कीजिए फाइव एंड तीन एट एटीन और फिफ्टीन ट्वेंटी और थर्टीन थर्टी थ्री तो फॉर्मूले में रख दो 1195 summation F M divided by summation of frequencies 33 okay so summation F M यहाँ पर 1195 है और समेशन ऑफ़ फ्रीक्वेंसीज 33 है। इसको आप जब भी इसको आप डिवाइड कर लें, जो वैल्यू आएगा वो ARITHMETIC MEAN यानी कि एक्स बार होगा for the grouped data but the continuous series. तो Continuous सीरीज़ में हमें मिड वैल्यू लेना पड़ता है, ऑब्जर्वेशंस जो है वो डायरेक्ट नहीं है, जबकि Discrete सीरीज़ में ऑब्जर्वेशंस डायरेक्ट होते हैं 10 नंबर 15 बच्चों के, तो वहाँ डायरेक्ट मल्टीप्लाई करके एफ़ एक्स निकाल सकते हो। Summation F X divided by F in the discrete series, summation F M divided by summation F यानी फ्रीक्वेंसीज का total, this is arithmetic mean for the grouped data. So on the it will be 36. एक और तरह का ARITHMETIC MEAN होता है। ARITHMETIC MEAN जो है वो कैलकुलेट किया जाता है कंबाइंड डिस्ट्रीब्यूशंस के भी।
जब दो या दो से ज़्यादा अलग अलग डिस्ट्रीब्यूशंस की एक डिस्ट्रीब्यूशन उसका अपना ARITHMETIC MEAN है, कोई दूसरा डिस्ट्रीब्यूशन है उसका अपना ARITHMETIC MEAN है, कोई तीसरा डिस्ट्रीब्यूशन है उसका खुद का ARITHMETIC MEAN है, तो जब इन डिस्ट्रीब्यूशंस को कंबाइंड कर दिया जाता है तो जो कंबाइंड मीन आएगा, कंबाइंड ARITHMETIC MEAN, वो कैसे कैलकुलेट करते हैं? तो उसमें भी एक सिंपल सा फॉर्मूला है कि कंबाइंड डिस्ट्रीब्यूशन का मीन जो है वो एक्स कैपिटल एक्स बार लिखा जाता है। This is combined mean क्योंकि वो दो से ज़्यादा डिस्ट्रीब्यूशंस का है। उसमें होता क्या है कि सबसे पहला डिस्ट्रीब्यूशन उसमें कितनी क्वांटिटीज है, एन वन इनटू में पहले डिस्ट्रीब्यूशन का ARITHMETIC MEAN, तो वो एक्स वन बार हम दिखा रहे हैं, प्लस दूसरे डिस्ट्रीब्यूशन में कितना नंबर ऑफ वेरिएबल्स है और उसका मल्टीप्लाई बाई उस डिस्ट्रीब्यूशन का मीन। अगर इसमें और भी ज्यादा होते तो और ऐड कर सकते हो, तीसरा डिस्ट्रीब्यूशन तीसरे का मीन, चौथा डिस्ट्रीब्यूशन चौथे का मीन। तो हम नंबर ऑफ एन्स तक इसको क्वांटिटी जो है कलेक्टिवली जो है इसको फाइंड आउट कर सकते हैं। लेकिन अभी मैं दो के लिए आपका एग्जांपल बता रहा हूं। Divided by number of variables in the first distribution plus number of variables in the second distribution. तो एन जो है वो नंबर ऑफ वेरिएबल्स है और एक्स बार जो है ये हमारे मीन है। तो बाय डेफिनेशन कंबाइंड मीन का जो फॉर्मूला होगा वो यही रहेगा। हम इनको एक्स वाई मानकर भी कर सकते हैं कि पहले को इसको हम कलेक्टिवली एक्स मान ले, not the mean, एक डाटा है हमने सीरीज मान ली एक्स, दूसरे डिस्ट्रीब्यूशन को हम वाई मान ले, तीसरे डिस्ट्रीब्यूशन को हम जेड मान ले। तो फिर वहाँ क्या आता है फॉर्मूला कि X bar is equal to summation of X plus summation of Y N one plus N two. तो आप कलेक्टिवली भी इनको मान सकते हो अलग से, क्योंकि वहाँ समेशन ऑफ एक्स का मतलब पहले डिस्ट्रीब्यूशन का मीन, या एग्जैक्टली ये जो फॉर्मूला हमने लिखा है इसको भी आप मान सकते हैं। तो आप एग्जाम्पल से हम समझेंगे इसको कि मान लीजिए आपके पास 50 स्टूडेंट्स हैं या फॉर एग्जाम्पल 60 स्टूडेंट्स हैं हमारे पास बीएससी थर्ड ईयर में, बीएससी थर्ड ईयर मेडिकल में किसी स्पेसिफिक कॉलेज में 60 स्टूडेंट्स हैं, ठीक है, जिनमें से 25 जो है वो गर्ल्स हैं। एक बीएससी थर्ड ईयर की क्लास, मेडिकल की क्लास जिसमें 60 स्टूडेंट्स हैं, उसमें से 25 जो है वो गर्ल्स हैं। 25 गर्ल्स का एवरेज वेट 40 केजी है। तो 25 गर्ल्स का एक डिस्ट्रीब्यूशन हो गया जिसका एवरेज अब अलग अलग होंगे। एक पहली लड़की का वेट मान लीजिए 50 केजी है, दूसरी लड़की का 35 केजी है, किसी का 37 है, तो 25 गर्ल्स का वेट 40 केजी है। बचे हुए बॉयज कितने हैं? 35। 35 बॉयज का जो एवरेज वेट है वो 53 केजी है।
तो ये दो डिस्ट्रीब्यूशन है। 25 लड़कियों का एवरेज वेट 40 किलो 35 बॉयज़ का एवरेज वेट 53 केजी। दो डिस्ट्रीब्यूशन हमारे पास है। तो हमें फाइंड आउट करना है कि पूरी क्लास का एवरेज वेट बताइए। तो 60 स्टूडेंट्स का एवरेज वेट हमें कैलकुलेट करना है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, वही फॉर्मूला यूज़ करेंगे। पहले डिस्ट्रीब्यूशन में नंबर ऑफ़ वेरिएबल्स है 25 एन 25 लड़कियाँ हैं। एन एक्स वन पहले डिस्ट्रीब्यूशन का मीन है 40 if I am not wrong मैंने बताया भी था 40 KG plus N two number of variable है 35 बॉयज़ एक्स टू उनका मीन है 53 डिवाइडेड बाय लड़कियाँ एन वन पहले डिस्ट्रीब्यूशन में लड़के एन टू ट्वेंटी जो है थर्टी फाइव तो इसको कैलकुलेट करें, ये हो जाएगा थाउज़ेंड प्लस पैंतीस को जब आप फिफ्टी थ्री से मल्टीप्लाई करोगे वन डबल फाइव और divided by twenty five plus thirty five तो फोर्टी और ये सिक्सटी हो जाएगा ऑलमोस्ट इसको जब आप फाइनली डिवाइड करेंगे तो जो भी वैल्यू आएगी, वो हमारा ARITHMETIC MEAN होगी कंबाइंड डाटा की। सोल्व करेंगे तो आएगा 47.58 केजी। तो इतने किलोग्राम पूरी क्लास का एवरेज वेट है। यहाँ देखो हमने दो डिस्ट्रीब्यूशंस को कलेक्टिवली ज्वाइन किया, फिर हमने बताया कि कितना जो है एवरेज वेट आता है। तो चार तरह का ARITHMETIC MEAN for the ungrouped data, for the group data discrete series, for the grouped data continuous series, and for the combined distribution. This is the ARITHMETIC MEAN.